Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 16 फरवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी और लास्ट के अंदर मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगी तो उसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएंगे और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, who has become the new president of Institute of Chartered Accountants of India? Institute of Chartered Accountants of India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं देबाशीष मित्रा बने हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। देबाशीष मित्रा को 2022-23 के लिए the Institute of Chartered Accounts of India के न्यू प्रेसिडेंट के रूप में अपॉइंट किया गया है और देबाशीष मित्रा को आईसीएआई काउंसिल में अपने थर्ड टर्म की सर्विस कर रहे हैं। 34 से अधिक सालों से अकाउंटिंग प्रोफेशन में है ये और चार्टेड अकाउंट्स होने के साथ साथ वे कॉस्ट अकाउंटेंट और कंपनी सेक्रेटरी भी है। चलिए आईसीएआई के बारे में बात करें तो ये एस्टेब्लिश हुई थी 1 जुलाई 1949 को। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है और प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? देबाशीष मित्रा बन गए हैं और सेक्रेटरी है जय कुमार बत्रा सेक्रेटरी। चलिए टॉप 5 नेशनल रिक्रूटमेंट की अब हम बात कर लेते हैं जो रिसेंटली अभी हुए हैं। The chairman of Tata Sons Private Limited again, तो फिर से कौन बन गए हैं? एन चंद्रशेखरन बन गए हैं। New chief justice of Madras high court, तो ये मुनीश्वर नाथ भंडारी बन गए हैं। New chairman of staff selection commission SSC के जो नए चेयरमैन है ये एस किशोर बने हैं। The new secretary of the department of financial service, तो ये संजय मल्होत्रा बने हैं। New agriculture secretary in the department of agriculture and farmer welfare, तो ये मनोज आहूजा बने हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, Indian Space Research Organisation has launched the first earth observational satellite EOS 04 by which rocket before the year 2022? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने वर्ष 2022 के पहले पृथ्वी अवलोकन उपग्रह EOS 04 को किस रॉकेट द्वारा लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है PSLV C52 के द्वारा। बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए इस मिशन के बारे में हम डिटेल से बात कर लेते हैं। तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने 2022 के first earth observational satellite EOS 04 और टू स्मॉल सैटेलाइट को PSLV C52 rocket के द्वारा लॉन्च किया है और ये PSLV की 54 नंबर की फ्लाइट है और ये 44.4 मीटर लंबा रॉकेट है और इसने EOS S zero four और टू स्मॉल सैटेलाइट के साथ स्पेस की ट्रेवलिंग फोर स्टेज में कंप्लीट की है। और इसके बारे में हम बात करें E O S zero four के बारे में तो E O S zero four एक रडार इमेजिंग सैटेलाइट है, जिसे कृषि, वानिकी और वृक्षारोपण, बाढ़, मानचित्रण, मिट्टी की नमी और जल विज्ञान जैसे जो एक्सपेरिमेंट है इसके लिए डिजाइन किया गया है। और इसको मौसम की स्थिति और हाई क्वालिटी की जो फोटोज है इसके लिए इसको डिजाइन किया गया है। और इस सैटेलाइट का वजन कितना है? 1710 ग्राम है और ये 2280 वॉट की पावर जनरेट कर सकता है। और इसकी मिशन लाइफ कितनी है? तो इसकी मिशन लाइफ 10 साल है। और name of other two satellite which have been launched with E O S zero four, तो इसके पहला है I N S two T D और इंस्पायर सेट वन जो इसके साथ में लॉन्च किया गया है। दो छोटे जो सैटेलाइट है इनका नाम है ये। और इसरो की अब हम बात कर लेते हैं। ISRO is the name of India's space agency. Indian Space Research Organisation इसकी फुल फॉर्म है। इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर कर्नाटका के अंदर है। ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था 15 अगस्त 1969 को और इसके फाउंडर विक्रम साराभाई है। प्रेसिडेंट कौन बने हैं अभी? एस सोमनाथ बने हैं और जो फर्स्ट चेयरमैन थे ये विक्रम साराभाई थे। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, who has launched the livelihood and enterprise support scheme smile for the transgender community and beggars? Transgender समुदाय और भिखारियों के लिए आजीविका और उद्यम समर्थन योजना स्माइल को किसने लॉन्च किया है? तो जो स्माइल स्कीम है ये लॉन्च की गई है वीरेंद्र कुमार के द्वारा लॉन्च की गई है। Union minister for social justice and empowerment doctor Virendra Kumar ने स्माइल सेंटर सेक्टर की स्कीम स्टार्ट की है। और इस स्माइल का मतलब क्या है? तो support for marginalise individual for livelihood and enterprise इसका मतलब है। और ये जो स्कीम है इसका एम है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी और भीख मांगने के काम में लगे लोगों को वेलफेयर मेजर प्रोवाइड करवाना इसका काम है। और ये जो स्कीम है ये टारगेट ग्रुप को required legal protection, social security और एक सिक्योर लाइफ का प्रॉमिस देती है। और मिनिस्ट्री ने 2021-22 से 2025-26 तक 5 इयर्स के लिए स्कीम के लिए 365 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। तो जो स्माइल स्कीम है ये किसने लॉन्च की है? वीरेंद्र कुमार ने ये लॉन्च की है। ये union minister for social justice and empowerment है। फोर नंबर क्वेश्चन है, when is international epilepsy day 2022 celebrated? अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 14 फरवरी को ये मनाया गया है। और इंटरनेशनल इपिलेप्सी डे हर साल फरवरी के सेकंड मंडे को वर्ल्ड के अंदर ये मनाया जाता है। और 2022 में इंटरनेशनल इपिलेप्सी डे 14 फेब को मनाया जा रहा है। और इसे क्यों मनाया जाता है इसके बारे में हम बात करें तो इपिलेप्सी के बारे में अवेयरनेस रेज करने और इपिलेप्सी पेशेंट और उनके फ्रेंड्स और फैमिली के सामने आने वाली प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करने के लिए इंटरनेशनल ब्यूरो फॉर इपिलेप्सी और इंटरनेशनल लीग अगेंस्ट इपिलेप्सी द्वारा जॉइंटली इस दिन को ऑर्गेनाइज किया जाता है।
और मिर्गी क्या है इसके बारे में हम बात करें तो जो इपिलेप्सी है एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जो एक इंसान को सेंसरी डिस्टर्बेंस के सडन और रिकरेंट एपिसोड इसके अंदर आते हैं। तो जो वर्ल्ड इपिलेप्सी डे है ये कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल इपिलेप्सी डे ये 14 फेब को इस बार मनाया गया है और जो फरवरी का जो दूसरा जो सोमवार आता है इस दिन ये मनाया जाता है। चलिए टॉप फाइव डेज के बारे में हम बात करें तो वर्ल्ड कैंसर डे हमने कब मनाया है? इस बार मनाया है चार फरवरी को ये मनाया जाता है। वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया है हमने? तो दो फरवरी को ये मनाया जाता है। World neglected tropical disease day ये कब मनाया गया है? तो ये तीस जनवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड लेप्रोसी डे कब सेलिब्रेट किया है हमने? तो तीस जनवरी को ये मनाया है। डेटा प्राइवेसी जो डे है ये अट्ठाईस जनवरी को हमने मनाया है इस बार। फाइव नंबर क्वेश्चन है which states health minister has launched India's first Hope Express machine for the prevention of cancer किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने कैंसर की रोकथाम के लिए भारत की पहली होप एक्सप्रेस मशीन को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है राजेश टोपे के द्वारा, ये महाराष्ट्र के हेल्थ मिनिस्टर है। तो महाराष्ट्र के हेल्थ मिनिस्टर राजेश टोपे ने अनाउंस किया है कि स्टेट में कैंसर की प्रिवेंशन के लिए होप एक्सप्रेस नाम की जो मशीन है ये लगाई जाएगी। ठीक है, ये इन्होंने बताया है। और अच्छा ये बताइए कि वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाया जाता है? तो जो वर्ल्ड कैंसर डे है ये चार फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। और होप से आपको दो पॉइंट याद आ रहे होंगे। एक है होप मिशन, जो यूनाइटेड अरब अमीरात ने अपना मंगल मिशन लॉन्च किया था, उसे होप मिशन के नाम से जानते हैं, ठीक है। और दूसरा पॉइंट आपको याद आ रहा होगा कि आप होप से उत्तराखंड से बेरोजगार युवाओं को सहायता के लिए होप पोर्टल को लॉन्च किया था उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा। अब बात महाराष्ट्र की हो रही है तो महाराष्ट्र के हेल्थ मिनिस्टर ने इंडिया की जो फर्स्ट होप एक्सप्रेस मशीन है इसको कैंसर प्रिवेंशन के लिए लॉन्च किया है। जो हेल्थ मिनिस्टर है इनका नाम क्या है? राजेश टोपे है, ठीक है। अच्छा आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि टॉम टॉम 2021 ट्रैफिक इंडेक्स आया था, उसमें सबसे भीड़-भाड़ वाला जो इंडिया का कौन सा शहर टॉप पर है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो जो होप मशीन है, होप एक्सप्रेस जो मशीन है, ये कहाँ लगाई जाएगी? ये महाराष्ट्र के अंदर लगाई जाएगी। जो वहाँ के हेल्थ मिनिस्टर है राजेश टोपे, उन्होंने ये अनाउंस किया है। चलिए इंडियाज फर्स्ट की बात कर रहे हैं हम, तो top five questions from first in India से बात कर लेते हैं। Where will the first bullet train station in India be built by 2024? तो ये कहाँ बिल्ट हो रहा है? सूरत गुजरात के अंदर बन रहा है। Which institute has developed India's first messenger RNA COVID-19 vaccine? तो ये किसके द्वारा डेवलप की जा रही है? जेनेवा बायो फार्मास्यूटिकल्स पुणे महाराष्ट्र के द्वारा ये डेवलप की जा रही है। Where will India's first biomass based hydrogen plant be set up? तो ये खंडवा मध्य प्रदेश के अंदर सेट होने जा रहा है। Which has become the first union territory of the country with national single window system? तो ये कहाँ बना बनेगा? जम्मू एंड कश्मीर के अंदर।
Which organization has launched India's first AI based job platform Swarajability for person with disabilities? तो ये कौन सी आईआईटी के द्वारा डेवलप किया जा रहा है? Indian Institute of Technology Hyderabad के अंदर के द्वारा ये जो है ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है who has become the new brand ambassador of Khadi and Handicraft of Bihar? Bihar के खादी और हस्तशिल्प के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन होंगे? तो ये होंगे मनोज तिवारी होंगे। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। भोजपुरी गायक भाजपा सांसद मनोज तिवारी खादी और बिहार के अन्य हस्तशिल्प के ब्रांड एम्बेसडर होंगे और पटना में राज्य मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने ये ऐलान किया है। ब्रांड एम्बेसडर की बात हो रही है तो टॉप फाइव ब्रांड एम्बेसडर्स की हम बात कर लेते हैं। New brand ambassador of plant based meat company Good Dots, तो ये कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा को बनाया गया है। New ambassador of Internet Panel on Language, तो ये विजय शेखर शर्मा को बनाया गया है। First brand ambassador of online insurance platform RenewBuy, तो ये को इसको बनाया गया है, राजकुमार राव बने हैं। Which female cricketer has been appointed by Legend League cricketer as its new ambassador to promote women empowerment, तो ये झूलन गोस्वामी को बनाया गया है। Who has become the new brand ambassador of online travel company easy my trip dot com, तो ये कौन बने हैं? विजय राज एंड वरुण जो शर्मा है, इनको बनाया गया है। सेवन नंबर क्वेश्चन है which edition of Mumbai International Film Festival will be organise in the year 2022? वर्ष 2022 में मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के कौन से संस्करण का आयोजन किया जाएगा? तो ये किया जाएगा सेवनटीन्थ जो एडिशन है इसका आयोजन किया जाएगा। और डॉक्यूमेंट्री, शॉर्ट फिक्शन और एनिमेशन फिल्म्स के लिए मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का सेवनटीन्थ जो एडिशन है ये 29 मई से लेकर 4 जून 2022 तक फिल्म डिवीजन कॉम्प्लेक्स मुंबई के अंदर ये होने वाला है। और ये फिल्म जो सितंबर 2019 से 31 दिसंबर 2021 के बीच में कंप्लीट हुई है और एलिजिबल है, उनको इस फेस्टिवल की बेस्ट डॉक्यूमेंट्री को गोल्डन शंख और 10 लाख का जो कैश प्राइस है ये दिया जाएगा। और ये जो कार्यक्रम होता है, ये जो प्रोग्राम होता है, ये 1990 से महाराष्ट्र गवर्नमेंट के समर्थन से film industry information and broadcasting ministry द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है और documentary, short fiction, animation films पर ये केंद्रित है। और ये साउथ एशिया में नॉन फीचर फिल्म्स का सबसे पुराना और सबसे बड़ा फेस्टिवल है। तो इसका कौन सा एडिशन इस बार ऑर्गेनाइज किया जाएगा? तो जो सेवनटीन्थ एडिशन है ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। एट नंबर क्वेश्चन है when will the financial literacy week 2022 be organise by the Reserve Bank of India? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो ये किया जाएगा 14 से 18 फरवरी के बीच में ये किया जाएगा।
और भारतीय रिजर्व बैंक ने 14 से 18 फरवरी 2022 को जो फाइनेंशियल लिटरेसी वीक है 2022 के रूप में मनाएगा। और आरबीआई ने देश भर में स्पेशल टॉपिक पर फाइनेंशियल एजुकेशन मैसेज को प्रचार करने के लिए 2016 से हर साल फाइनेंशियल लिटरेसी वीक ऑर्गेनाइज ये कर रहा है। और बैंकों को इसके अंदर एडवाइस दी जाती है कि वे इंफॉर्मेशन का कन्वे करें और अपने कस्टमर्स और जनरल पब्लिक के बीच में अवेयरनेस क्रिएट करें। और फाइनेंशियल एजुकेशन वीक की जो थीम है इस बार ये रखी गई है गो डिजिटल गो सिक्योर इस बार की थीम रखी गई है। और ये जो थीम है ये फाइनेंशियल एजुकेशन 2020 से 2025 के लिए राष्ट्रीय रणनीति के रणनीतिक उद्देश्यों में से एक के साथ में जुड़ा हुआ है। और इस वर्ष में वित्तीय साक्षरता जो सप्ताह है इसका फोकस सुरक्षित और सुदृढ़ डिजिटल लेन देन सुनिश्चित करने की दृष्टि से जो निम्नलिखित तीन विषयों पर होगा, जिसके अंदर पहला है डिजिटल लेन देन की सुविधा, सुरक्षा सुरक्षित महसूस करे और डिजिटल लेन देन के लिए कोई डर नहीं और ग्राहकों को सुरक्षा है वो प्रोवाइड करवाना, ये तीन जो विषय है इस पर इनका फोकस रहेगा। और आरबीआई की अब हम बात करें तो RBI regulates all the banks in India. Reserve bank की स्थापना कब हुई थी? तो 1 अप्रैल 1935 के अंदर ये हुई थी। RBI bank was established on 1 April 1935 according to the provisions of which act? तो ये था reserve bank of India act 1934 और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है और गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, for how long has the central government extended the state police force modernisation scheme with an outlay of rupees twenty six point two seven five crore? केंद्र सरकार ने 26.275 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ राज्य पुलिस बल आधुनिकीकरण योजना को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो ये बढ़ा दिया है 2025-26 के लिए बढ़ा दिया है। गवर्नमेंट ने स्टेट पुलिस फोर्स के मॉडर्नाइजेशन की स्कीम को 2021-22 से 2025-26 तक फाइव इयर्स के लिए कंटिन्यू करने के लिए अप्रूवल दिया है। और फाइव इयर्स के लिए टोटल सेंट्रल फाइनेंशियल जो आउटले है ये 26,275 करोड़ रुपए है। और ये स्कीम 1969-17 से होम अफेयर्स के द्वारा इम्प्लीमेंट की जा रही है। और ये योजना क्या है इसके बारे में हम बात करें और इसका एम क्या है, तो ये जो योजना है इसका उद्देश्य राज्य पुलिस बलों को पर्याप्त रूप से लेस करके और उनके प्रशिक्षण बुनियादी ढांचे को मजबूत करके आंतरिक सुरक्षा और कानून व्यवस्था की स्थिति को नियंत्रित करने के लिए सेना और केंद्रीय सशक्त पुलिस बलों पर राज्य सरकारों की निर्भरता को धीरे-धीरे कम करना है इसका उद्देश्य। ठीक है, तो इसको कब से बढ़ा दिया है? तो 2025-26 तक इसे बढ़ा दिया है।
और इस योजना का फोकस क्या है, इसके बारे में हम बात करें तो इस योजना का फोकस सुरक्षित पुलिस स्टेशनों, प्रशिक्षण केंद्रों, पुलिस आवास, पुलिस स्टेशनों को आवश्यक गतिशीलता, आधुनिक हथियार, संचार उपकरण और फोरेंसिक सेटअप आदि से लैस करके अत्याधुनिक स्तर के पुलिस बुनियादी ढांचे का निर्माण करना है। टेन नंबर क्वेश्चन है, who has recently inaugurated a long rail cum road bridge over the river Ganga in Bihar? हाल ही में बिहार में गंगा नदी पर लंबे रेल सह सड़क पुल का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है नितिन गडकरी के द्वारा किया गया है। Union minister for road transport and highway Nitin Gadkari और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जॉइंटली बिहार में 14.5 kilometre long rail cum road bridge का इनॉग्रेशन किया है। और बिहार के मुंगेर एरिया में national highway triple three B पर गंगा नदी पर मच अवेटेड ब्रिज का कंस्ट्रक्शन किया गया है। और इस प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट है ये 696 करोड़ रुपए है। और इस जो ये प्रोजेक्ट है इसका लाभ क्या होगा, बेनिफिट क्या होगा? तो जो न्यू ब्रिज है ये ट्रेवल टाइम को कम करेगा और टूरिज्म और एग्रीकल्चर को बूस्ट करेगा और साथ ही एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज के अवसर को बढ़ाएगा। चलिए 15 फरवरी की जो एमसीक्यू है जल्दी से हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम को किस बैंक ने शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है national bank for agriculture and rural development के द्वारा। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, भारत अफ्रीका संबंध चेंजिंग होराइजन्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है राजीव कुमार भाटिया, इसके लेखक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 13 फरवरी को ये मनाया गया है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, किस स्पेस एजेंसी ने इनसेट फोर बी उपग्रह को निष्क्रिय किया है? तो ये किया गया है इसरो के द्वारा ये किया गया है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, विश्व रेडियो दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 13 फरवरी को ये मनाया गया है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, एग्रीटेक स्टार्टअप कंपनी कृषि नेटवर्क के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं पंकज त्रिपाठी बने हैं। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, भेड़ पालन क्षेत्र में सुधार के लिए जम्मू कश्मीर सरकार ने किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं न्यूजीलैंड के साथ में हुआ है। एट नंबर क्वेश्चन है, वैश्विक उद्यमिता मॉनिटर 2021-22 की वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार व्यवसाय शुरू करने में आसानी के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो ये इसके अंदर जो भारत है ये फोर्थ पोजीशन पे है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय टेबल टेनिस महासंघ की नए अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये बनी है गीता मित्तल बनी है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किसने निवेशक संरक्षण और शिक्षा कोष पर सलाहकार समिति में बदलाव किया है? तो ये किया गया है सेबी के द्वारा। और ये था कल का हमारा StudyGlows क्वेश्चन। यूएएसजी भाषाओं पर इंटरनेट पैनल के नए एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं विजय शेखर शर्मा बने हैं। सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
और ये है आज का आपके लिए study gloss question. AVGC centre of excellence launch करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आज का क्विज आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा, यहाँ जाकर आप उसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के अंदर। Thank you.